नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi news.
पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी ने मैदानी इलाकों में हाड़ कपा देने वाली ठंड को बढ़ाना शुरू कर दिया है। रविवार की तरह सोमवार को भी अधिकतम व न्यूनतम तापमान में गिरावट देखने को मिली। लिहाजा हरियाणा में ठंड का कहर जारी है। ठंड के मामले में हिसार ने जम्मू को भी पीछे छोड़ दिया है। सोमवार को जम्मू शहर का न्यूनतम तापमान आठ दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस रहा, जबकि अधिकतम तापमान बीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस रहा, जबकि हिसार का न्यूनतम तापमान चार दशमलव दो डिग्री सेल्सियस नोट किया गया। सोमवार को हिसार प्रदेश का सबसे ठंडा जिला रहा तथा धूप की तपिश न के बराबर होने के कारण दिन भर ठंड का एहसास जारी रहा। अब ठंड ने अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिए हैं। बीते रविवार को सात सालों में सबसे ठंडा दिन रहा। हालांकि सोमवार को न्यूनतम तापमान में मामूली राहत देखने को मिली। मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि इस सप्ताह से तेजी से तापमान लुढ़केगा और ठिठुरन और बढ़ेगी। पश्चिमी विक्षोभ जम्मू कश्मीर और आसपास के इलाकों में बना हुआ है। देश के बाकी हिस्सों में कोई महत्वपूर्ण मौसम प्रणाली नहीं है। पिछले 24 घंटों के दौरान तमिलनाडु में हल्की से लेकर मध्यम बारिश हुई है। आंध्र प्रदेश के पश्चिमी तट, दक्षिण केरल के हिस्से और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश हुई। वहीं दूसरी तरफ पंजाब, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और ओडिशा के कुछ हिस्सों में मध्यम से घना कोहरा छाया रहा। अगले 24 घंटों के दौरान तमिलनाडु में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। वहीं आंध्र प्रदेश के दक्षिणी तट, केरल, लक्षद्वीप और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में हल्की बारिश की संभावना व्यक्त की जा रही है। वहीं दूसरी तरफ पश्चिमी हिमालय के ऊपरी इलाकों में हल्की बारिश और हिमपात संभव है। पूर्वी भारत का न्यूनतम तापमान एक से दो डिग्री तक गिर सकता है। हरियाणा मौसम विभाग के अनुसार बर्फीली हवाओं के कारण रात का पारा लगातार गिरता जा रहा है। पहाड़ी क्षेत्रों में जैसे कि शिमला, कांगड़ा जैसे ठंडे इलाकों से आने वाली हवाओं के चलते हरियाणा में पारा गिर रहा है। सोमवार रात को हिसार का तापमान चार दशमलव दो डिग्री दर्ज था। इसके बाद प्रदेश में नारनौल दूसरा सबसे ठंडा रहा। नारनौल में पारा पाँच दशमलव एक डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम वैज्ञानिकों ने आने वाले दिनों में हरियाणा का तापमान और कम हो सकता है। इस बार नवंबर से ही उत्तर पर्वतीय क्षेत्रों पर हिमपात जारी है। राहत की बात यह है कि अभी तक लोगों को कोहरे का सामना नहीं करना पड़ा है। अभी तक कोहरा सामान्य से कम है। मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर एम एल खीचड़ के अनुसार हरियाणा में मौसम आमतौर पर 15 December तक परिवर्तनशील लेकिन खुश्क रहने की संभावना व्यक्त की जा रही है। इस दौरान बीच हल्के बादल रहने और कम गति से हवाएं चलने की भी संभावना है। पशुओं को लेकर डॉक्टर एम एल खीचड़ ने कहा है कि पशुओं के लिए पाँच से दस डिग्री सेल्सियस तक का तापमान नकारात्मक होता है, इसलिए पशुओं को रात के अंदर कमरों के अंदर ही बांधना चाहिए। ऐसे तापमान में पशुओं के रखरखाव में कोई चूक नहीं होनी चाहिए। मत्स्य पालकों को नियमित रूप से तालाब का कुछ पानी निकालते रहना चाहिए और उसकी जगह नया ताजा पानी भरते रहना चाहिए।